अपना अगला चैप्टर रहेगा Hardness एंड tolerance. इससे पहले हम शायद है सेकंड वीडियो था अपना जिसमें हमने क्लाइमेटिक फैक्टर्स के ऊपर डिस्कस किया था। वहाँ पर हमने एक तो समझा था अपन लोगों ने कि क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते क्या हैं, जैसे कि उसमें solar radiation, for example solar radiation, wind है वगैरह वगैरह थी, विंड था, सोलर रेडिएशन था, टेम्परेचर वगैरह था, ये सारी चीज़ों को देखा था। तो इन फैक्टर्स के बारे में जब वहाँ पर डिस्कस किया गया था तो उसमें तीन मुद्दे थे जिन्हें डिस्कस किया गया था। फर्स्ट, एक तो कोई भी फैक्टर था उसका कॉन्सेप्चुअल पार्ट, कॉन्सेप्ट कि जैसे सोलर रेडिएशन है उसका कंपोजिशन क्या है, उसका लैटिट्यूड अल्टीट्यूड के हिसाब से उसका वेरिएशन क्या है वगैरह वगैरह, इसका कंपोजिशन विबग्योर वाला वगैरह। दूसरा था कि इसका हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस है, यानी कि Forestry के लिए क्या इम्पोर्टेंस है, ट्री के लिए क्या इम्पोर्टेंस है। तो सोलर रेडिएशन जैसे टेम्परेचर वगैरह रेगुलेट कर रहा है, नॉर्थ और साउथ स्लोप पे इसकी वेजिटेशन वगैरह का इम्पैक्ट पड़ रहा है, इस टाइप की चीज़ें जो होती हैं वो ने देख लिया था यहाँ, कार्डिनल टेम्परेचर वगैरह बहुत सारी चीज़ें। थर्ड था इसका एज ए एप्लीकेशन, हम एज ए टूल, टूल कैसे यूज कर रहे थे, जिसमें हमने किया था उसका जो, अ, लाइट इंक्रीमेंट वगैरह है उन सारी चीज़ों को देखा था यहाँ पर। अभी तक हमने यहाँ पर जो भी डिस्कस किया इसमें एक तो ये बात तो देख ली थी कि कैसे कोई भी फैक्टर है वो हमारी वेजिटेशन को इफ़ेक्ट कर रहा है, लेकिन यहाँ कहीं भी इस बात को डिस्कस नहीं किया गया था कि आखिर हमारी जो वेजिटेशन है वो भी उस फैक्टर में बराबर जब स्ट्रेस में आती है तो कुछ टाइम बाद वो भी अडाप्ट हो जाती है और उस फैक्टर का उस पर जो प्रभाव पड़ता है वो समय के साथ साथ थोड़ा स्लो हो जाता है। तो जो अडेप्टेशन है उसे बोलते हैं tolerance. यानी कि बेसिकली दो टर्म यूज किए जाते हैं, एक है Hardness और दूसरा tolerance. Hardness का मतलब है कि कोई प्लांट है उसमें जन्मजात जेनेटिकली उसमें एक एबिलिटी है कि वो कोई भी इस टाइप के जो स्ट्रेस फैक्टर है या स्ट्रेस कॉजिंग फैक्टर है उनके प्रति उसमें नेचुरल रेजिस्टेंस है, वो फैक्टर उसको ज़्यादा इफेक्ट नहीं करते हैं। लेकिन tolerance का मतलब कि जो प्लांट है वो टाइम के साथ इस टाइप की मैकेनिज्म डेवलप कर लेता है, अडेप्टेशन कर लेता है, जिससे वो उस टाइप के स्ट्रेस में एक टाइप से टॉलरेंट हो जाता है। ये दोनों ही बिल्कुल एक लिमिट से ज़्यादा कोई इनका मतलब नहीं है, कोई एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम नहीं है जहां इनके बीच का डिफरेंस आपको याद रखने की ज़रूरत हो। बस सिंपल सा है, कोई भी एक याद हो जाए, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन में लिखना हो तो इंट्रो में अपना लिखना आसान हो जाए।
यहाँ पर इस पिक्चर का मतलब वही है कि जैसे हम लोग बचपन में गलतियाँ करते हैं घर में, तो कुछ भी ऊटपटांग बाहर से करके आते हैं, घर पे जब आते हैं घर वाले सुना देते हैं, एक बार सुनते हैं, दूसरी बार सुनते हैं, जब बार बार सुनते हैं तो एक टाइप से हमें एक tolerance डेवलप हो जाता है कि हाँ भाई ये कुछ भी करके आ रहा हूँ, मैं क्रिकेट खेल के आ रहा हूँ, लेट हो गया हूँ, घर पे जाऊँगा, क्यों इतनी कहाँ थे सुबह से, तो घर वाले फिर गले आएंगे। तो ये है एक टाइप से हमारी tolerance हो गई कि हम उसे एक मैकेनिज्म हो रखी है ब्रेन में कि हाँ भाई इतना तो फ़र्ज़ बनता है सुनना। तो इस टाइप से टाइम के साथ हम एक रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं, वो है tolerance. एक टर्म और है हार्डनिंग ऑफ। ये क्या है इसे सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे, फॉरेस्ट नर्सरी में भी डिस्कस किया जाएगा। और लास्ट टाइम जो अपना यूपीपीएससी हुआ था इनके ACF exam में भी पूछा गया है कि ये हार्डनिंग ऑफ क्या है। तो अपने फैक्टर कौन-कौन से हैं, एक तो है टेम्परेचर वाले हैं, यानी कि कम टेम्परेचर और हाई टेम्परेचर, लो टेम्परेचर है और हाई टेम्परेचर है। दूसरे है पानी वाले, यानी कि वाटर स्ट्रेस, या तो ड्राउट है और फ्लडी कंडीशन है, और थर्ड हो सकता है सैलिनिटी। तो ये बेसिक है। फैक्टर और भी बहुत सारे हैं, जैसे मिनरल डेफिशिएंसी है, सोलर रेडिएशन वगैरह के भी हैं, विंड के भी हैं, लेकिन इतने ज़्यादा पचड़े में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। अपना क्वेश्चन ये जो बेसिक है, वाटर स्ट्रेस है, टेम्परेचर स्ट्रेस है और सैलिनिटी स्ट्रेस है, इतने से काम हो जाता है, तो इसी को निपटा लेंगे। तो इसमें सबसे पहला फैक्टर लेते हैं मॉइस्चर का। अब मॉइस्चर में जैसे दो हो गए अपने, एक तो ड्राउट है, एक फ्लड है। पहले ड्राउट सूखे को पकड़ लेते हैं, अकाल पड़ गया राजस्थान वालों के यहाँ। तो अब यहाँ इस टाइप की जो ड्राउट कंडीशन है उसमें किस टाइप के प्लांट उगते हैं, जनरली जो है वो जीरोफाइटिक, जीरोफाइटिक, ठीक है। यहाँ पर सबसे सीधी सी बात है, मॉइस्चर का है वो हमेशा शॉर्टेज ही होता है। अब आप एक बार ध्यान रखोगे कि जैसे अपने वेस्टर्न घाट के एरिया है, यानी कि जहाँ पर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, उनके कंपेयर में अगर राजस्थान में जाओगे तो जो वेजिटेशन है वो बिल्कुल सेम नहीं होगा। ऑब्वियसली राजस्थान में जिस टाइप के प्लांट मिलेंगे वो ऐसे ही मिलेंगे जो यहाँ की ड्राउट वाली कंडीशन को ज़्यादा होल्ड कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप कॉनिफर्स को लगा दोगे या ऐसे यूकेलिप्टस वगैरह लगा दोगे तो वो सर्वाइव नहीं कर पाते। यूकेलिप्टस की बहुत सारी स्पीसीज है, मेजोरिटी जो है वो यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाती है। उसके पीछे रीज़न है कि प्लांट को जो मॉइस्चर चाहिए वो मॉइस्चर यहाँ अवेलेबल ही नहीं है। तो यहाँ पर जो प्लांट पाए जाते हैं उनमें किस टाइप का एडेप्टेशन होगा, किस टाइप की मैकेनिज्म होगी कि वो इस टाइप के मॉइस्चर स्ट्रेस कंडीशन में भी सर्वाइव कर पाते हैं। तो यहाँ बेसिकली तीन टाइप की मैकेनिज्म है जिन्हें प्लांट यूज करते हैं। पहला है वाटर वाटर टैपर या फरेटोफाइट। मतलब अगर आपके पास ऊपर की सॉइल की लेयर में पानी नहीं है तो अपनी जो जड़ें हैं, रूट्स हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा डीपली डेवलप करो और बहुत ही ज़्यादा डीप एरिया से पानी को कैच करके ऊपर लेके आइए। इसे क्या बोलेंगे? वाटर टैपर, यानी कि जो डीप जा करके वाटर को टैप कर सकती है, या इन्हीं को बोलते हैं फरेटोफाइट। ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस टर्म याद रखो, इतना इनफ है अपना। दूसरे प्लांट क्या होते हैं, इन्हें बोलते हैं वाटर सेवर। इन्हें मालूम है कि जब हमारी इनकम नहीं बढ़ सकती है तो जो हमारा एक्सपेंडिचर है उसे कम करो। तो ये जो वाटर सेवर है, इनका काम है कि इस टाइप की मैकेनिज्म अडॉप्ट करेंगे जिससे जो भी थोड़ा बहुत इनकी इनकम हो रही है, थोड़ा बहुत जो भी पानी आ रहा है, उसके हिसाब से ही जो अपना इवापोरेशन हो रहा है, जो आउटपुट जा रहा है, पानी जो लीफ के थ्रू बाहर निकल रहा है, वो घटाया जा सके, जिससे इनपुट यानी कि इनकम और आउटपुट यानी कि जो अपना एक्सपेंडिचर है उसे इक्वल किया जा सके। तो इन्हें बोलते हैं ट्रू जीरोफाइट या वाटर सेवर, क्योंकि यहाँ पर इनकी जो मैकेनिज्म है वो वाटर सेवर वाली काम करेंगे। थर्ड आता अपना वाटर स्टोरर या सकुलेंट। ये थोड़ी ज़्यादा ही हार्श कंडीशन में ग्रो होने वाले प्लांट हैं। ये इस टाइप के प्लांट हैं। ये बोल रहे हैं, इनका कहना ये है कि भाई हमारी इनकम तो दो चार रुपए की है, लेकिन जो भी है हम उसे भी बिल्कुल नहीं जाने देंगे। पूरा का पूरा वाटर जो है मेजोरिटी 99, 98% ये उसे स्टोर करके रखते हैं, उसे निकलने ही नहीं देते बॉडी से। तो इस टाइप से ये वाटर को स्टोर करके रख देते हैं, जिससे इनकी जो बॉडी है वो हो जाती है फ्लैजी, फूल जाती है, इसलिए इन्हें बोलते हैं सकुलेंट। आपने एलोवेरा को काफ़ी ज़्यादा ही देखा होगा, एलोवेरा उसकी जो प्लांट है एलोए की, वो पूरा सकुलेंट है, पूरा फ्लैजी बॉडी है उसकी। तो यहाँ अपने तीन टाइप के प्लांट स्पीसीज हैं जिन जिनका जो ड्राउट्स है अडेप्टेशन है। एक एक करके यहाँ फिर से देखेंगे ना। पहला जो अपनी थी वाटर टैपर और फरेटोफाइट। कैरेक्टर क्या है, बहुत ही ज़्यादा डीप रूट बना लेते हैं। स्पीसीज कौन कौन सी आ जाती है यहाँ पर, अपनी जो अकेसिया है, आपकी फैमिली है, आप ये आम आदमी पार्टी वाले ही हैं, यह है अकेसिया, अकेसिया अल्बीजिया, यहाँ पर पूरा एग्जाम्पल नहीं दिया गया है। अकेसिया, ये अल, अकेसिया सेनेगल है, अकेसिया अल्बीजिया और प्रोसोपिस।
प्रोसोपिस ये आप वाले रहेंगे, ये इस टाइप की कंडीशन में इजीली ग्रो करते हैं, अकी-, अकेसिया, अल्बीजिया और प्रोसोपिस। तो ये वाटर जो टैपर है या फेरेटोफाइट है इसमें काफ़ी है। और कहाँ पर ये होंगे जनरली अपने जो नक्शा देख लेते हैं डायग्राम, ये है अपना डेजर्टिक वाली कंडीशन। तो ये जो अपना सेमी एरिड वाली जो रीजन है, कौन सा, semi arid, semi arid, semi arid में अक्सर ये अपने फेरेटोफाइट जो है वो मिल जाते हैं आपको। इनने जो एवापोरे यानी कि ट्रांसपिरेशन है, यानी कि जो अपना एवापोरेशन के थ्रू, ये जो लीफ के थ्रू ये जो ट्रांसपिरेशन हो रहा है और थोड़ा बहुत एवापोरेशन हो जाता है, इसके थ्रू जो वाटर लॉस हो रहा है उस पर काम ज़्यादा नहीं किया, बल्कि इन्होंने इनकम बढ़ा दिया, नीचे से पानी टैप करके आना शुरू कर दिया इन्होंने। नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है वाटर सेवर की। ये प्लांट की इस टाइप की मैकेनिज्म है जिन्होंने क्या किया कि हमारी इनकम नहीं बढ़ सकती है तो हम एक्सपेंडिचर पे काम करें। इन्होंने क्या किया, जैसे अपनी जो लीफ है, लीफ में होते हैं स्टोमेटा, स्टोमेटा को क्या किया कि थोड़ा डीपली कर दें, अंदर की तरफ लीफ में घुस जाएं, जिसे बोलते हैं सन, संकन स्टोमेटा। और यहाँ पर कुछ हेयर्स होंगे जिससे क्या होगा कि अगर पत्ती जो है वो हाई टेम्परेचर की वजह से वाटर को अगर एवापोरेट करती है तो वाटर वेपर है वो यहीं पे बालों में इन हेयर्स में फंस जाएगी, जिससे वाटर का जो लॉस है वो कुछ कम किया जा सके। दूसरा है इनकी जो लीफ है उसकी आउटर सरफेस पे एक थिक क्यूटिकल की एक लेयर डिपॉजिट हो जाती है। ये जो क्यूटिकल की लेयर है ये भी वाटर को निकलने नहीं देती। थर्ड है, गर्मियाँ चल रही हैं, हीट के टाइम पे अगर लीफ पूरी फ्लैट है तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा से ज़्यादा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगी, उसका बॉडी टेम्परेचर बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसे इवेपोरेशन करके ठंडा करना पड़ेगा। तो इनका एक सिंपल सा मैकेनिज्म है, एक काम करते हैं लीफ को रोलिंग कर देते हैं। लीफ रोलिंग का मतलब है उसका सरफेस एरिया जो सन के प्रति था वो थोड़ा कम हो गया, सरफेस एरिया कम होगा तो टेम्परेचर उतना नहीं बढ़ेगा, तो एक टाइप से एवापोरेशन के जो रेट है वो कम हो जाएगा। कुछ प्लांट में ये भी एक अडप्टेशन है जिन्हें कैम प्लांट बोलते हैं कि उनमें जो स्टोमेटा है यूजुअली जो पत, जो स्टोमेटा है वो डे टाइम में ओपन होते हैं सोलर रेडिएशन की वजह से, लेकिन जो कैम प्लांट है इनके स्टोमेटा डे टाइम में ओपन ना होकर के नाइट में ओपन होंगे। तो इस टाइप से अब नाइट में ओपन होंगे तब तक टेम्परेचर कम हो जाएगा, तो स्टोमेटा से जो इवेपोरेशन हो रहा था यानी कि ट्रांसपिरेशन जो हो रहा था, क्या ट्रांसपायरेशन, ट्रांस ट्रांसपायरेशन जो हो रहा था वो काफ़ी कम होगा। तो इस टाइप से इनका काम था वाटर सेव, सेविंग करने की मैकेनिज्म को अडॉप्ट करना।
नेक्स्ट कैटेगरी आती है अपनी वाटर स्टोरर, जिसमें आता है अपना कैक्टस है, ओपनसिया है, अपना जो एलोवेरा है, यूफोर्बिया के भी इसी में आ जाते हैं। इनका काम होता है कि जो भी इनके पास मॉइस्चर है उसे स्टोर करके रख दो, उसे बाहर मत निकलने दो। तो ये अपने जैसे कैक्टस वगैरह ओपनसिया है, ये चीज़ें यहाँ आ जाती हैं। इन्हीं को ट्रू जीरोफाइट भी बोल देते हैं या सकुलेंट, क्योंकि इनकी बॉडी फ्लैजी हो जाती है। अब यहाँ एक जैसे क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन क्या है, explain the survival strategy of the following group of plant. इसमें एक है फरेटोफाइट, देख लिए ये वाटर टेपर है, जीरोफाइट ये अपने वाटर स्टोरर भी हो गए। यस, जीरोफाइट में अपना जो मिडिल थे यानी कि वाटर सेवर थे उन्हें यूज करो, और सकुलेंट ये तीसरे हो गए वाटर स्टोरर। तो इसे देख लीजिए। तो इस टाइप से अपने तीनों हो गए यहाँ। एक है हेलोफाइट, ये स्टार्टिंग में अभी आपको नहीं होगा हाई साल्ट का, लेकिन जैसे ही आगे स्लाइड में जाएंगे ये हेलोफाइट को भी डिस्कस करेंगे। तो ये चारों जो है इन्हें इजीली आप डिस्कस कर सकते हैं, लिख सकते हैं उन्हें आराम से। अब इसमें ये तो वाटर की कमी वाली चीज़ें थी, एक था वाटर की अधिकता यानी कि flood, water logging condition. Water logging में क्या है कि कहीं भी वाटर भर जाता है तो उसे एयरेशन की प्रॉब्लम आती है। देखो आपको मालूम है कि कोई भी प्लांट है, प्लांट की जो रूट्स हैं सॉइल के अंदर, ये सॉइल ही, ये रूट्स ही हैं जो वाटर को एब्जॉर्ब करेंगी। अब वाटर एब्जॉर्ब करेंगी, मिनरल एब्जॉर्ब करेंगी, इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ सॉइल में ऑक्सीजन का लेवल एक सफिशिएंट लेवल तक बना रहे। अब होता क्या है, अगर यहाँ वाटर लॉगिंग हो गई तो जो सॉइल में जो एयर थी वो रिप्लेस हो जाता है किसके थ्रू, वाटर के द्वारा। तो अब टाइम के साथ जब वाटर पूरा एयर स्पेस को रिप्लेस कर देगा तो जो रूट्स हैं उन्हें रेस्पिरेशन करने के लिए जो ऑक्सीजन चाहिए वो मिलेगी नहीं मिलेगी। इसका रिजल्ट होगा कि धीरे धीरे जो जो रूट्स हैं उनको वाटर एब्जॉर्ब करना, मिनरल्स एब्जॉर्प्शन करना कम कर देंगे। तो भले ही यहाँ पर वाटर लॉगिंग हो रखी है, लेकिन एक टाइम के बाद जो जो प्लांट्स हैं वो एक टाइप से सिम्टम्स शो करते हैं, जैसे कि वहाँ पर सूखा पड़ गया है, क्योंकि सूखे में भी वो पानी को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे हैं, मिनरल्स एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे हैं। वैसे यहाँ वाटर लॉगिंग में भी वो सूखे जैसे सूखा पड़ा हो उसी टाइप के प्लांट जो सिम्टम है वो शो करना स्टार्ट कर देते हैं। अब अपना मेन मुद्दा है इस टॉपिक का कि आखिर वाटर लॉगिंग से लॉस क्या है मैम। तो पहला तो ये है कि जो अपना मिनरल्स और वाटर का जो मिनरल्स और वाटर का जो प्लांट एब्जॉर्ब कर रहे थे वो रिड्यूस हो जाता है। दूसरा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस इसका, या मैं निगेटिव सेंस में ले लूँ कि जो है यहाँ पर जो एयर थी वो रिप्लेस हो गई, तो एयरेशन की दिक्कत आ गई। और थर्ड जो नेगेटिव चीज़ है वो है वाटर है तो ऑब्वियसली ग्रेविटी के थ्रू नीचे की तरफ ग्राउंड वाटर की तरफ मूव करेगा। अब मूव करेगा तो यहाँ पर सॉइल में जो फ्रीली अवेलेबल जो मूवेबल जो मिनरल्स थे वो वाटर के साथ डिजॉल्व होंगे और वो भी नीचे की तरफ लीचिंग हो जाएगी, मतलब नीचे की तरफ चले जाएंगे। जो प्लांट के लिए इजीली अवेलेबल मिनरल्स थे वो मिनरल्स उस सॉइल होरिजन से निकल के नीचे चले गए। इसका मतलब है प्लांट को अब वो मिनरल्स अवेलेबल नहीं होंगे, तो एक टाइप से लॉस हुआ अपने लिए, तो ये सीधे सीधे लॉस होगा। अब वाटर लॉगिंग के लिए प्लांट कोई बहुत बड़ी कोई लंबी चौड़ी मैकेनिज्म अडॉप्ट नहीं करते हैं। इसमें केस यही है कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं कि जिन्हें वाटर लॉगिंग से फ़र्क नहीं पड़ता, जैसे कि यूकेलिप्टस है, साइजाइजियम जामुन है और ये टर्मिनेलिया अर्जुना। ये तीनों प्लांट ऐसे हैं जिनकी जो रूट्स हैं वो वाटर लॉगिंग या वाटर के आसपास ही उगती है। जैसे टर्मिनेलिया अर्जुना जो अर्जुन का पेड़ है, ये अक्सर आपको जो रिवर्स हैं, जो स्ट्रीम है, छोटी छोटी जो नदी नाले जैसे होते हैं, छोटी सी स्ट्रीम्स हैं, उन्हीं के आसपास ग्रो करते मिल जाएगा आपको अर्जुना। जामुन भी आपको नदियों के किनारे पे मिल जाएगा। और यूकेलिप्टस तो इंडिया में इंट्रोड्यूस ही इसीलिए किया गया कि कहीं पर अगर जो अपना मडी मड फ्लैट एरिया है, वाटर लॉग एरिया है, उससे वाटर को ख़त्म कर दिया जाए, वेटलैंड को ख़त्म कर दिया जाए, जिससे उस जो वेटलैंड वाले एरिया है उसको अदर यूज में किया जा सके। तो यूकेलिप्टस का इंट्रोडक्शन का पर्पज़ यही था। तो ये तीनों जो स्पीसीज है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये वाटर लॉगिंग वाले में काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। यहाँ कोई अडाप्टेशन जैसी चीज़ हमें पढ़नी नहीं थी। नेक्स्ट अगर हम इसी को एक बार रिव्यू कर लें तो अपने जो वाटर स्ट्रेस वाली थी, जिसमें एक है ड्राउट का और एक फ्लड का, इन मुद्दों को देख लिया हमने। अब मैंने आता अपना टेम्परेचर का। टेम्परेचर के साथ वही है, एक तो दो है, लो टेम्परेचर और हाई टेम्परेचर। वहाँ पर टेम्परेचर का इम्पोर्टेंस वगैरह था और लो टेम्परेचर में खासकर जो थे, एक था अपना फ्रॉस्ट और स्नो वगैरह का, वो सारी चीज़ें तो डिस्कस कर चुके थे। यहाँ पर केवल यही देखेंगे कि कोई प्लांट जो है वो लो टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर जाता है, जबकि बहुत सारे प्लांट फ्रॉस्ट जैसी कंडीशन आती है तो वो निकल जाते हैं। तो ऐसा क्यों है, यानी कि ऐसी क्या मैकेनिज्म है जिसके थ्रू एक प्लांट जो है वो लो टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि जो प्लांट है उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर कैसी है, वो प्लांट बना कैसी है, उसकी जो, देखो आपको मालूम है कि कोई भी प्लांट है, सपोज ये एक प्लांट है, ये किससे मिलकर बना है, टिश्यू से। इसकी स्ट्रक्चर किससे है, टिश्यू से, और टिश्यू किससे मिलकर बना है, सेल से। तो बेसिकली ये प्लांट किससे मिलकर बना है, सेल से।
तो अगर प्लांट जो है जिस पर लो टेम्परेचर का इम्पैक्ट कम पड़ रहा है, फ्रॉस्ट और स्नो जैसा का जो इफ़ेक्ट है उस पर कम पड़ रहा है, तो उसके पीछे रीज़न हो सकता है उसकी सेल के सेल से रिलेटेड मुद्दा हो सकता है। जैसे कि उसका जो सेल है उसमें वाटर कंटेंट कितना होता है। ऑब्वियसली अगर किसी सेल के अंदर जो वाटर कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा होगा, जैसे कि अपनी जामुन है, तो यहाँ पर अगर फ्रॉस्ट पड़ेगी तो वाटर ज़्यादा है, टेम्परेचर जब डाउन जाएगा वाटर फ्रीज होगा, तो ये सेल के अंदर ज़्यादा बड़ा फ्रीज होगा और इससे सेल जो है वो बस्ट हो जाएगी। सेल की डेथ मतलब प्लांट की डेथ। जबकि अगर वाटर कंटेंट कम होगा तो क्या है कि अगर वो फ्रीज भी होगा तो एक छोटे से कोने में पड़ा रहेगा सेल के, इस पूरी सेल को डैमेज करने का उसकी लिमिट नहीं होगी, तो सेल जो है वो, ये जो प्लांट है वो इजीली सर्वाइव कर जाएगा। दूसरा रहता है ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन। ये जो सेल है, सेल सॉल्यूशन है, इसका एक, एक पर्टिकुलर ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन होता है, एक सॉल्यूशन फॉर्म है। जैसे सिंपल वे में समझें तो अपने पास एक गिलास है, <clears throat> गिलास में केवल प्योर वाटर है, वाटर है अपने पास। अगर आप इसमें कुछ शुगर डाल देते हैं तो इसका जो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है वो बढ़ गया। अगर आप इसमें शुगर और बढ़ा देंगे तो इसका ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन और बढ़ गया, और ये ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन भी एक लिमिट तक बढ़ाया जा सकता है। इसके बाद फिर वो गाढ़ापन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। या सिंपल वे में समझें कि ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन मतलब इसका गाढ़ापन। तो कोई भी सेल है उसका ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन जितना ज़्यादा होगा, उसके जो लो टेम्परेचर है उसके प्रति जो मीन्स फ्रीज होने की जो एबिलिटी है वो उतनी ही ज़्यादा कम हो जाती है। अगर इसका ठीक ठाक ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है तो इसकी जो फ्रीज होने की एबिलिटी है वो जीरो डिग्री पे नहीं होती, वो माइनस पच्चीस तीस तक चली जाती है, और इतना टेम्परेचर होता नहीं है फ्रॉस्ट के टाइम पे, ज़्यादा से ज़्यादा माइनस फोर या माइनस टेन, तो ये फ्रीज नहीं होता है और ये प्लांट सर्वाइव कर जाता है। तीसरा है सेल की वाल। ये जो सेल वाल है, ये वाली जो सेल वाल चल रही है अपनी, ये सेल वाल, सेल वाल की परमिएबिलिटी कितनी है वाटर के साथ। अगर सेल वाल की परमिएबिलिटी बहुत ज़्यादा है तो होगा क्या, जैसे जैसे यहाँ पर सपोज यहाँ पर कुछ अच्छा खासा वाटर था सेल के अंदर, लो टेम्परेचर की वजह से जैसे ही वाटर फ्रीज होना शुरू हुआ, जो एक्सेस वाटर जो था, क्योंकि जब अंदर फ्रीज होगा तो इसका साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो ये प्रेशर करेगा आउटर वाल को, सेल वाल को अंदर की साइड से, तो जो एक्सेस होगा वाटर जो अभी तक फ्रीज नहीं हुआ वो इस सेल वाल से बाहर निकल जाएगा। इस टाइप से सेल के बस्ट होने के या इंटरनली कोलैप्स होने के चांसेस कम होंगे। अब अगर सेल वाल की परमिएबिलिटी बिल्कुल ना के बराबर है तो क्या होगा, वो इंटर जो भी अंदर वाटर है वो अंदर ही रहेगा और अंदर ही वो साइज में इंक्रीज होके बस्ट हो करेगा, तो सेल के बस्ट होने के चांसेस ज़्यादा है। तो यहाँ सेल वाल की परमिएबिलिटी का एक मुद्दा है। और नेक्स्ट आता है सेल साइज।
छोटी सेल है उसका ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, उसके पास वाटर का जो परसेंटेज है वो कम होगा, यानी कि रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी। बड़ी सेल है, ज़्यादा वाटर है, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन कम है, हाई प्रोन है के जो है रेजिस्टेंस उसकी कम हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कोल्ड एरिया से उसकी रेजिस्टेंस वगैरह को इम्पैक्ट करेंगी। यहाँ सिंपल वे में जो हमें एग्जाम में याद रखना होता है, कई बार कोट करने की ज़रूरत पड़ती है। अक्सर जब इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और उन्हें आप बिना एग्जाम्पल के नहीं लिखेंगे, एक आध एग्जाम्पल तो चिपकाना ही होता है। तो एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, एक है फ्रॉस्ट हार्डी स्पीसीज, यानी कि वो स्पीसीज जिन पे फ्रॉस्ट का इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। दूसरा है फ्रॉस्ट टेंडर स्पीसीज, जिन पे फ्रॉस्ट थोड़ा बहुत भी पड़ा और वो निकल जाती है। तो फ्रॉस्ट हार्डी में कोई भी कॉनिफर्स को एग्जाम्पल में चिपका देना है और फ्रॉस्ट टेंडर में अपने जो राजस्थान में उग रहे हैं, डेजर्टिक एरिया में उग रहे हैं, उन्हें लगा दो, क्योंकि ऑब्वियसली जो राजस्थान में प्लांट उग रहे हैं, डेजर्टिक है या सेमी एरिड के हैं, यहाँ अगर फ्रॉस्ट होता है तो ये प्लांट वहाँ सर्वाइव नहीं कर पाते। कोई भी प्लांट है वो एक ही टाइप का अडेप्टेशन करता है सारे जहाँ में, वो हर जगह एक्सपर्ट नहीं होता है। तो यहाँ पर अपना ये वाला मुद्दा जो था लो टेम्परेचर का वो हो गया। वैसे ही होता अपना हाई टेम्परेचर का। अब हाई टेम्परेचर पे क्या है कि जब भी एक, एक लिमिट से ज़्यादा अगर टेम्परेचर पड़ गया है तो ये जो है प्लांट की लीव्स है वो बर्न हो जाती है, इसका प्रोटोप्लाज्म है वो कोएगुलेशन हो जाता है वगैरह वगैरह, और सन स्काल्ड या सन बर्न, इसका मतलब ये रहा। अब इसमें प्लांट क्या किया तो कई बार इनमें एक प्रोटीन बनती है, मैकेनिज्म है इनकी, प्रोटीन बनती है जैसे चेप्रोनिन वगैरह या हीट स्टॉक प्रोटीन है जैसे चेप्रोनिन वगैरह है। तो ये क्या करती है हीट स्टॉक प्रोटीन, इसकी जो वाटर है उसका स्ट्रेस यानी कि जो एंजाइम है उनको ब्रेक नहीं होने देती है, प्लांट को बचा लेती है। दूसरा कुछ मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन भी होते हैं, जैसे आप देखोगे कि जो अपने सेमी एरिड रीजन के प्लांट हैं जैसे कि बबूल है, नीम है, इनकी जो लीव के साइज हैं वो छोटे-छोटे होते हैं। कॉनिफर्स हैं उन्हें बहुत कम लाइट की ज़रूरत पड़ती है, उनकी पत्तियां बिल्कुल निडल शेप की होंगी, जबकि टीक या टीक की लीफ देख लेना वो लगभग उसकी एक एक हाथ मीन्स लगभग डेढ़ फीट बाई डेढ़ फीट या डेढ़ फीट बाई दो फुट इस साइज की हो जाती है। तो जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले एरिया के या ट्रॉपिकल एरिया के प्लांट्स हैं उनकी जो लीफ है उसका साइज बहुत बड़ा होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन कर देते हैं। फिर उसकी कई बार मेम्ब्रेन कंपोजिशन वगैरह है, वो सारी चीज़ें भी होती है, इन्हें देख लेना हाई टेम्परेचर वालों को। अब इसमें लो टेम्परेचर हाई टेम्परेचर के बाद आता है अपना साल्ट या सैलिनिटी या हेलोफाइट। ये अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ डिस्कस कर लेंगे तो एक सेपरेट सब्जेक्ट है आपके में मैंग्रोव्स एंड कोल्ड डेजर्ट, वहाँ पर थोड़ा आसान रहेगा।
कहीं भी हो जहाँ ज़्यादा सैलिनिटी हो तो वहाँ पर सैलिनिटी को क्या बोलते हैं, हेलाइन, सैलाइन या हेलाइन। तो जो प्लांट ग्रो करने वाले होते हैं हाई सैलिनिटी में उन्हें बोलते हैं हम हेलोफाइट, एग्जाम्पल अपना मैंग्रोव वगैरह। तो ये जो सैलिनिटी है वो प्लांट पर दो टाइप से इम्पैक्ट देती है, या हमारी जो सॉइल है उस पर दो टाइप से इम्पैक्ट देती है। एक इम्पैक्ट देती है ऑस्मोटिक इफेक्ट और दूसरा देती है आयनिक इफेक्ट। देखो दो चीज़ें ये दोनों जो है ऑस्मोटिक प्रेशर और आयनिक जो है वो दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। पहले इन्हें थोड़ा डिफरेंट वे में समझते हैं, फिर चीज़ें ज़्यादा आसान हो जाएंगी। ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर ये बिल्कुल इसी टाइप से आपने कहीं केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि एक पोटैटो होता है, पोटैटो में आप यहाँ पर थोड़ा कंसनट्रेटेड जो लिक्विड रख देते हो, यहाँ पर फिर एक प्योर वाटर रख देते हो, उसमें पोटैटो लगा देते हो और यहाँ एक निडल लगा देते हो। कुछ टाइम के बाद जो वाटर है वो इसमें ऊपर चढ़ जाता है, इसमें शुगर सॉल्यूशन भरा होता है पोटैटो में। तो इस टाइप से क्योंकि ये लो लो कंसनट्रेशन से हाई कंसनट्रेशन की तरफ वाटर मूव करता है, या जो अपनी किशमिश है उसे वाटर में डाल देते हो तो वो फूल जाती है। तो ये ऑस्मोटिक प्रेशर में हम लोग टेंथ ट्वेल्थ के टाइम पर काफ़ी लंबे टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, यहाँ पर भी वही होता है। ऑस्मोटिक इफेक्ट में हम क्या पढ़ेंगे कि जैसे एक नॉर्मल प्लांट है, इसकी जो वाटर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी है, सपोज ये रहा प्लांट की साइड के लोग हैं, ये है सॉइल की साइड के लोग। प्लांट जो एब्जॉर्ब कर रहा है, इसकी जो होल्ड करने की कैपेसिटी है, खींचने की कैपेसिटी है, वो है सपोज दस बार, टेन बार, टेन का प्रेशर है इसके पास कि ये खींच सकता है। लेकिन जो सॉइल है उसकी जो अपना वाटर है, जो मिनरल्स है, उनको खींचने की कैपेसिटी जो है वो है सपोज सिक्स बार। तो क्योंकि प्रेशर किसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है। यहाँ नेगेटिव कई बार यूज किया जाता है टर्म, नेगेटिव का मतलब होता है जो थोड़ा एक दूसरे के विपरीत चल रहा है, या नेगेटिव पॉजिटिव का मतलब वो नहीं होता कि मैथमेटिकल जो है। सपोज इसका है टेन बार और इसका है माइनस सिक्स बार, इसको यूज नहीं करेंगे, ये माइनस रहेगा, ये प्लस रहता है। तो इसका क्या है माइनस सिक्स बार, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में सिक्स बार। तो डिफरेंस कितने का है, फोर बार का। यानी कि प्लांट जो है वो सॉइल से वाटर और मिनरल्स जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा। यहाँ सॉइल में जैसे जैसे स्ट्रेस बढ़ता जाएगा, यानी कि वाटर और मिनरल्स की कमी पड़ती जाएगी, वैसे वैसे ये सिक्स से सेवन बार है, एट बार है, नाइन बार है, ऐसे बढ़ता जाता है। और ड्राउट कंडीशन में एक्चुअल में ये हो जाता है कि दोनों साइड का प्रेशर बराबर हो जाता है और प्लांट एब्जॉर्ब करने, एब्जॉर्ब करना लगभग रुक जाता है, क्योंकि दोनों साइड का प्रेशर बराबर है। अब ये, ये तो आपको सिंपल वे में ऑस्मोटिक प्रेशर समझ में आ गया।
अब अगर सॉइल में साल्ट के मॉलिक्यूल को और ज़्यादा इंक्रीज कर दिया जाए, सैलिनिटी कर दी जाए, खासकर जैसे अपने जो साइक्लोन वगैरह आते हैं तो जो कोस्टल रीजन है, कोस्टल के पास जो ज़मीन होती है, हवा जब तेज़ आती है तो हवा के साथ जो ओशियनिक जो साल्ट आते हैं वो लगभग दो तीन किलोमीटर का जो बेल्ट होता है समुद्र से लगा हुआ, उस पूरे रीजन की जो सॉइल है उसमें सैलिनिटी धीरे धीरे बढ़ा देते हैं, टाइम के साथ बढ़ती रहती है। तो यहाँ पर सैलिनिटी बढ़ने का इम्पैक्ट ये होता है कि सपोज यहाँ सब कुछ नॉर्मल कंडीशन है इसमें, और यहाँ पर जो माइनस सिक्स बार था, क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यूस साल्ट आ रहा है तो साल्ट क्या करेंगे, सॉइल की जो ऑस्मोटिक प्रेशर है उसे बढ़ाएंगे, यानी कि माइनस सिक्स को वो सब कुछ नॉर्मल होने के बाद भी ये माइनस सिक्स को minus seven, minus eight, minus nine पर लेके जाएंगे। इससे प्लांट क्या करेगा कि जो वाटर इजीली एब्जॉर्ब कर पा रहा था वो अब एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, और टाइम के साथ साथ ये प्लांट की जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जब नहीं हो पाएगी, उतना वाटर नहीं मिलेगा जितना इसे रिक्वायर है, उतने मिनरल्स एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा जितनी रिक्वायर है, तो ये कमज़ोर हो जाएगा और एक टाइम के बाद इसकी डेथ होना शुरू हो जाती है। वो प्रॉपर प्रोडक्शन या ग्रोथ नहीं देगा जो, जो इसे देना चाहिए था। दूसरा है आयोनिक इफेक्ट। आयोनिक इफेक्ट का मतलब है जो साल्ट है वो है, है क्या, जैसे अपना कॉमन साल्ट होता है जो अपना एन ए सी एल, ये जब टूटता है तो बनता है एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव। अपने जो प्लांट्स हैं, ये जो अपनी सॉइल है वहाँ से जो मिनरल्स एब्जॉर्ब करते हैं वो आयनिक फॉर्म में यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर फास्फोरस कर रहा है तो वो करता है H two P O three two negative या थ्री निगेटिव या टू निगेटिव, टू निगेटिव या थ्री निगेटिव या वन निगेटिव, इस टाइप से करता है। तो ये एक आयनिक फॉर्म में करेगा। या बी ओ थ्री है, बी ओ थ्री यहाँ पर शायद टू निगेटिव होता है, H three B O three, H three B O two यहाँ है थ्री निगेटिव, तो बोरोन को भी वो आयनिक फॉर्म में ही एब्जॉर्ब करेगा। अब ये करते क्या हैं जो साल्ट के पार्टिकल्स हैं, एक जब इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाती है, संख्या बढ़ जाती है, तो ये जहाँ पर बोरोन है, जैसे ये रूट हेयर है, यहाँ पर जहाँ बोरोन को एब्जॉर्ब होना था ये मिनरल्स वहाँ पर जा कर के लग जाएंगे। तो इस टाइप से ये बोरोन के साथ एब्जॉर्प्शन में दिक्कत देना शुरू हो जाएंगे क्योंकि इनकी भीड़ बहुत ज़्यादा है, तो ये मिनरल्स एब्जॉर्प्शन में दिक्कत देना शुरू हो जाते हैं, फर्स्ट थिंग। दूसरा, जब ये ज़्यादा एब्जॉर्ब हो जाते हैं प्लांट के द्वारा तो ये प्लांट के अंदर जाके उसकी जो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है उसको गड़बड़ा देते हैं। पहला, सॉइल एब्जॉर्प्शन नहीं करने दे रहा है, दूसरा एब्जॉर्ब कर लिया तो प्लांट के अंदर जाके उसका खुद का ऑस्मोटिक जो पीएच है उसे गड़बड़ा देते हैं, जिससे प्लांट बर्न हो जाता है। तीसरा, ये सॉइल में जाने पे इसका सॉइल का पीएच क्या करेंगे, पीएच को ये बढ़ा देते हैं।
तो बहुत सारे मिनरल्स ऐसे हैं जो हाई पीएच पे एब्जॉर्ब नहीं होते हैं, यानी कि वो अनअवेलेबल फॉर्म में चले जाते हैं। पीएच जैसे ही हाई गया वो अनअवेलेबल में कन्वर्ट हो गए। तो इस टाइप से बहुत सारे मिनरल्स जो पहले अवेलेबल थे इसकी वजह से वो अनअवेलेबल हो गए, तो एक दिक्कत ये दे देते हैं। तो इस टाइप से ये तीन चीज़ें हैं जो हमें दिक्कत देंगी। एक इनका जो आयन का है पॉइजनिंग इफेक्ट हो गया, हाई पीएच वगैरह कर दिया तो जैसे फास्फोरस है वगैरह वो अवेलेबल फॉर्म में बचता नहीं है। और तीसरा ये एब्जॉर्प्शन के टाइम पे दिक्कत देते हैं। तो जो अपना ये जो हाई साल्ट कंसंट्रेशन है वो तीन जगह दिक्कत देता है। अब जैसे कि ये जो हाई सैलिनिटी है वो सबसे ज़्यादा कौन फेस करता है? अपने मैंग्रोव्स वाले प्लांट। तो मैंग्रोव्स वाले प्लांट ने अभी तो कोई मैकेनिज्म ऐसी अडॉप्ट की होगी कि ये इस टाइप की जो सैलिनिटी है उसको वो रोक सके, अंदर आने से रोक सके। तो उनकी मैकेनिज्म समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही मैकेनिज्म आज के टाइम पे हम बहुत सारी जगह यूज करते हैं। अब मैंग्रोव्स ने कॉमनली तीन मैकेनिज्म अपनाई हैं। पहला है एक्सक्लूजन। जैसे अगर ये बंदा है ये अंदर एंटर कर रहा था, यहाँ पर लड़की ने रोक लिया और बोला फूट ले यहाँ से, मीन्स स्टॉप एंड गो, तो यहाँ से एक्सक्लूड कर दिया। यहाँ पर जो एब्जॉर्प्शन हो रहा था मिनरल्स का सॉइल से, तो यहाँ जो बहुत सारे मिनरल्स आ रहे थे, यहाँ पर जो सेल है उसकी एबिलिटी होती है कि यहाँ पर बहुत सारे जब मिनरल्स एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं, जैसे जैसे उसमें NaCl sodium या Cl negative के भी मॉलिक्यूल इस भीड़ में मिलकर शामिल होकर के आ जाते हैं, तो ये उन्हें पकड़ के बाहर फेंक देते हैं और बोलते हैं तुम भाई निकल जाओ यहाँ से, तुम्हारा काम नहीं है, और अदर्स को आने देते हैं। तो ये एक पर्टिकुलर मिनरल्स को एक्सक्लूड करते हैं। सेकंड क्या है, अगर बाई चांस इतनी भीड़ में थोड़ा जब ज़्यादा क्राउड हो जाए, दो चार इंटर कर भी गए, तो फिर उन्हें एब्जॉर्ब करेंगे और पत्तियों में लेके जाएंगे और उनकी साल्ट ग्लैंड के थ्रू बाहर फेंक देंगे, यानी कि उन्हें सीक्रेट कर देंगे। कई बार ऐसा भी पॉसिबल नहीं हो पाता है कि उन्हें सीक्रेट करो, तो फिर प्लांट क्या करेंगे कि कुछ इनकी जो ओल्ड लीव्स हैं इन्हें वहाँ पर जा कर के इकट्ठा करके रख देंगे और बोलेंगे टाइम के साथ ये जो ओल्ड लीव्स हैं वो जब गिर जाएंगी तो उसके साथ ये चले जाएंगे, पत्तियाँ गिर जाएंगी तो ये नमक भी पत्तियों के साथ ज़मीन पर वापस पहुँच जाएंगे। तो जैसे मैंग्रोव्स है उनमें क्या है, साल्ट ग्लैंड्स होती हैं। एविसीनिया ये जो एट्रीप्लेक्स है इसमें इसी टाइप के साल्ट सेल वगैरह होते हैं। क्या ये जो है यहाँ पर जो स्ट्रक्चर बन रखी है जिन्हें बोलते हैं साल्ट ग्लैंड्स या साल्ट हेयर्स, उसमें भी यही करते हैं कि ये प्लांट क्या करता है कि जो एक्सेस में साल्ट आ रहा है उन्हें यहाँ पर ये बालों में हेयर्स में स्टोर करके रख देता है। बाद में टाइम के साथ जब ये हेयर्स नीचे गिर जाते हैं ये भी साल्ट से मुक्ति पा लेता है। अब अपना देखते हैं लास्ट टर्म, हार्डनिंग ऑफ। जैसे स्टार्टिंग में जब Hardness और tolerance देखा था तो उसी टाइम पे बोला था कि हार्डनिंग ऑफ को अपन लास्ट में डिस्कस करेंगे, ये क्या है।
हार्डनिंग ऑफ एक मैकेनिज्म है जिसमें हम किसी प्लांट को किसी एडवर्स कंडीशन से हार्डी बनाते हैं। अब कैसे थोड़ा इसे समझो, बस काम हो जाता है। अपन जो प्लांट है, सपोज कल मोदी जी बोलते हैं आपसे कि हमें एक जो ग्रीन हाईवे कॉरिडोर है उसके लिए हंड्रेड प्लांट्स चाहिए प्लांटेशन के लिए, तो आपका ये पर्पज़ नहीं होता कि आप नर्सरी में गए, मीन्स उन्होंने बोला था कि दो महीने बाद प्लांटेशन करनी है, तो आप सीधा आज नर्सरी में जाके सीड लगा दोगे, वहाँ पर जब दो मंथ की जो सीडलिंग बन जाएगी वहाँ से उठा करके सीधी प्लांटेशन कर दोगे। अगर ऐसा कर दोगे तो जो प्लांटेशन है वो हो जाती है फैल, क्योंकि जो पौधा है, जो न्यू जनरेशन, जो न्यू ग्रोथ की गई है, उसको अभी तक जो एडवर्स कंडीशन है उसको उसने झेला नहीं है, तो वो फैल हो जाता है। तो एक प्रॉपर वे है जिसके थ्रू उसे इस टाइप की जो स्ट्रेस कंडीशन है उसमें हार्डी किया जाता है। कैसे करोगे? आपने सपोज सीड लिया, सीड को एक पॉली बैग में ग्रो कर दिया। ये नर्सरी में अभी तक ये जो अपने ग्रीन हाउस चैम्बर होते हैं, ये प्लांट जो है वो इस ग्रीन हाउस चैम्बर में ग्रो कर रहा है। इसको यहाँ बिल्कुल जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल फेवरेबल है, टेम्परेचर मॉइस्चर है वो बिल्कुल इसे हमेशा मिलती रहती है, पानी की कोई कमी नहीं है, टेम्परेचर बिल्कुल शानदार है, ये बहुत ही मस्त ग्रो करता है। जो नॉर्मल कंडीशन में ये ग्रोथ करता है, क्योंकि यहाँ बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है, जैसे कि इसे एसी में बिठा रखा है तो इसकी ग्रोथ नॉर्मल कंडीशन की कंपेयर में लगभग डबल होती है। लेकिन अगर आप यहाँ से ग्रीन हाउस से निकाल के अगर सीधा यहाँ पर फॉरेस्ट में प्लांटेशन कहीं कर दोगे रोड के किनारे, तो इसकी डेथ हो जाती है, क्योंकि ये अभी तक एडवर्स कंडीशन को इसने झेला नहीं है, तो मैकेनिज्म डेवलप नहीं किए। तो फॉरेस्ट या जो नर्सरी ग्रोवर है वो क्या करेंगे कि इस प्लांट को इसी में अभी सपोज जैसे स्टार्टिंग में बिल्कुल मस्त मॉइस्चर मिल रही है, दिन में तीन चार बार पानी मिल रहा है फॉगिंग से और टेम्परेचर मेंटेन है, कुछ टाइम बाद इसे दूसरे चैम्बर में शिफ्ट कर देंगे। यहाँ पर उसे फोर टाइम इरिगेशन मिल रहा था, यहाँ पर उसे क्या करेंगे कि टेम्परेचर उतना फेवरेबल नहीं रहेगा, थोड़ा टेम्परेचर ऊंच नीच करना शुरू कर देंगे और जो इरिगेशन है वो दिन में दो बार ही मिलेगा। कुछ टाइम बाद इसको जो इरिगेशन है मतलब आठ दस दिन दो बार देंगे, इसके बाद इसको इरिगेशन है वो एक बार देंगे। अभी हम टेम्परेचर स्ट्रेस नहीं दे रहे, अभी हम उसे वाटर स्ट्रेस दे रहे हैं, यानी कि हम उसे धीरे धीरे करके जो इरिगेशन है यानी कि जो वाटर है वो कम देंगे। जब वाटर कम देंगे तो इसको स्ट्रेस पड़ेगा, स्ट्रेस पड़ेगा तो इसे अंदर से त्राहिमाम त्राहिमाम मचेगी। तो इसका रिजल्ट होगा कि इस प्लांट की जो रूट्स हैं जो पहले ग्रोथ नहीं कर रही थी क्योंकि ज़रूरत ही नहीं थी उन्हें, अब ये रूट्स जो हैं वो बेटर तरीके से ग्रोथ करेंगे। रूट्स के जो रूट्स हेयर हैं जो वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर रहे थे उनकी ग्रोथ प्रमोट होगी क्योंकि स्ट्रेस पड़ रहा है उन पर।
एक टाइम के बाद फिर हम जब इसको एक इरिगेशन दे रहे थे डेली, कुछ टाइम पे बाद इसे ये सिंगल इरिगेशन है वो भी चार चार पाँच पाँच दिन बाद देना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस टाइप से हमने सबसे पहले दिया इसे वाटर स्ट्रेस, इसके बाद फिर देना शुरू कर देंगे टेम्परेचर स्ट्रेस। पहले ये एसी में था, फिर इसे नॉन एसी में लेके आएंगे और कुछ दिन नॉन एसी के बाद फिर हम इसे बाहर, जो अपने अक्सर देखा होगा कि इस टाइप के जो अपने पॉली हाउस हैं उनके बाहर इस टाइप का एक पूरा स्टॉक सा लगा रखा होता है लंबा चौड़ा। यही पूरे नर्सरी वाले प्लांट यहाँ ओपन में रखे होते हैं और ये वहाँ सीधा ऐसे ही पड़े हैं खुले में, इन्हें दो चार दिन में पानी दे देते हैं। तो इस टाइप से उन्हें वाटर स्ट्रेस तो चल ही रहा था, ये टेम्परेचर स्ट्रेस देना भी शुरू हो गया, जिससे उन्हें फेवरेबल की जो आदत थी वो बाहर ख़त्म हो गई। अब उन्हें यह समझ में आने लगा कि टेम्परेचर बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है। उसके हिसाब से उनकी जो मैकेनिज्म है वाटर को स्टोर करने की, वाटर को मतलब कैच करने की, स्टोमेटा है, क्यूटिकल वाली जो चीज़ है वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। और इसके बाद जब ये तैयार हो जाता है और लगभग ऐसा हो जाए कि इसे अगर दस दिन पानी नहीं दिया तब भी आराम से है, मस्त है, तब हम उसे इस प्लांटेशन काम में लेके आते हैं। तो ये जो प्रोसेस है, कहाँ से, यहाँ से इसे फेवरेबल कंडीशन से लेकर के इस स्ट्रेस पीरियड तक को, इस प्रोसेस को बोलते हैं हार्डनिंग ऑफ। ये नर्सरी फेल ना हो उसमें भी यूज करते हैं, सिल्वीकल्चरिस्ट काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स से रिलेटेड के टाइम पे कुछ अपने साइड फैक्टर से रिलेटेड चीज़ें जो पढ़ी थी डिस्कस, तो वहाँ पर इस टर्म को भी यूज किया जा सकता है। हार्डनिंग ऑफ के बाद अपना ये वाला जो पार्ट था वो ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर इसके कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन हम पहले ही देख चुके हैं। इसमें explain term hardening off, what is the internal factor effect forest resistance. तो इंटरनल फैक्टर क्या हो सकते हैं किसी प्लांट के रेजिस्टेंस के लिए। तो इंटरनल फैक्टर यहाँ पर जब इस टाइप का बोल रहा है कि इंटरनल फैक्टर, तो किससे रिलेटेड, वाटर से है। वाटर में कौन सा ड्राउट वाले हैं, फ्लाउट फ्लड वाले हैं, तो ड्राउट वाले में इसके कौन से हैं, सीवर है, वाटर टेपर है, फरेट वाइट सकुलेंट वाले हैं। इसके जो टेम्परेचर है लो है, उसके लिए क्या है, सेल शेप वगैरह है, सेल का साइज वगैरह है और प्रोटीन वगैरह है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिख देनी है हमें। साल्ट से रिलेटेड इसकी जो मैकेनिज्म है, तो ये यहाँ पर वही है internal factor affecting forest vegetation. तो इस क्वेश्चन को इजीली आप हैंडल कर सकते हैं। यहाँ पर explain the eco physiological factor that are more silviculturist के लिए मोर कंसर्न रहता है। ये क्वेश्चन पुराना है अपना, उसमें इस चीज़ों का यहाँ पर कुछ पॉइंट्स अपन को फुडर पॉइंट मिल गए, उन्हें भी वहाँ यूज किया जा सकता है। Why saline alkaline soil consider problematic.
फॉरेस्ट सॉइल के नाम से एक सब्जेक्ट आएगा अपना, उसमें इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको यहाँ एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि सेलाइन एल्कलाइन जो सॉइल है उसे हम प्रॉब्लमेटिक क्यों बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो हाई सैलिनिटी है वो ऑस्मोटिक इफेक्ट और आयनिक इफेक्ट दोनों ही देती है। और फिर यहाँ पर ये पूछा कि भाई कैसे वहाँ पर can you suggest any procedure to make it suitable, इसे बाद में देख लेंगे, लेकिन यहाँ आपको एक बेसिक थीम जो थी वो मिल गई। इस टॉपिक में जो भी पढ़ना था वो यहाँ तक अपना कवर हो गया है। अब अपना जो नेक्स्ट लेक्चर है जो अपना आज आना था वो रहेगा अपना फॉरेस्ट सक्सेशन और फॉरेस्ट टाइप्स इन इंडिया, तो अब उसको डिस्कस कर लेंगे।